नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। 25 अगस्त को आ, मास शिवरात्रि है और उस दिन गुरुवार भी है। एक तो गुरुवार विष्णु भगवान का, ऊपर से मासिक शिवरात्रि यानी कि भोलेनाथ की, दोनों का संयोग एक साथ बैठ रहा है। तो दोनों के पूजा आराधना करने से दोनों के ही कृपा प्राप्ति होगी, दोनों की ही फलों की प्राप्ति होगी। भोलेनाथ की पूजा संध्या समय में कर सकते हैं आप और विष्णु भगवान की पूजा सुबह में आप कर सकते हैं। विष्णु भगवान की आप जानते हैं कि गुरु को स्ट्रोंग करने के लिए, आपके गुरु को शुभ करने के लिए विष्णु भगवान की पूजा आप हल्दी से, केले से उनको अलग तरीके से पूजा करते हैं। और विष्णु भगवान की पूजा भी गुरु भगवान को प्रसन्न करने के लिए आप कर सकते हैं। दोनों को ही पूजा किस तरह से की जाए आज मैं बताने वाली हूँ कि एक ही पूजा से, यानी कि शाम को मासिक शिवरात्रि की जो पूजा आप करें उसमें आप गुरु भगवान को भी प्रसन्न कर सकते हैं। और विशेष तौर से मैं उन माता-पिता और बच्चों को कहूँगी जो बच्चे विवाह की समस्या से परेशान हैं, जो माता-पिता बच्चों के विवाह की देरी से परेशान हैं, उनको मैं कहूँगी कि उनको इस उपाय को अवश्य करना चाहिए। भोलेनाथ की पूजा उस दिन करनी चाहिए। और किस तरह से करनी है, कैसे गुरु को भी स्ट्रोंग करना है, कैसे शुक्र को भी स्ट्रोंग करना है, कैसे भोलेनाथ की कृपा प्राप्त करनी है, ये उपाय मैं आज बता रही हूँ आपको। इसको बच्चे कर सकते हैं, बच्चों के माता-पिता कर सकते हैं, यानी कि बेटे बेटियाँ तो कर ही सकते हैं अपने लिए और उनके माता-पिता भी कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको कहने वाली हूँ कि आप हल्दी भोलेनाथ को नहीं अर्पित कर सकते। संध्या समय में पूजा करिएगा, नहा धो के पूजा कर लीजिएगा, प्रदोष काल में कर लीजिएगा, रात्रि में ना कर पाएँ। वैसे तो मासिक शिवरात्रि की पूजा रात्रि में होती है, लेकिन आप प्रदोष काल में ज़रूर कर लीजिएगा। आपको करना क्या है कि एक तो आपको भगवान भोलेनाथ को हल्दी नहीं चढ़ती है, इसके लिए आपके गुरु को स्ट्रोंग करने के लिए आपको केसर का प्रयोग करना होगा। केसर थोड़ी सी, एक पत्ती या दो पत्ती आपको दूध में डाल के, दूध खाली, मैं जल नहीं कह रही हूँ, साथ में दूध में डाल के आप केसर थोड़ी सी, एक तो भोलेनाथ को संध्या के समय में चाहे थोड़ा सा एक चम्मच दो चम्मच दूध ही हो, लेकिन दूध अर्पित करना ज़रूर, कच्चा दूध हो, उसमें थोड़ी सी केसर डाल लेना, एक तो दाने, एक दो पत्ती, और वो ज़रूर अर्पित करना। ये गुरु भगवान को स्ट्रोंग करने का गुरुवार के दिन भोलेनाथ के ऊपर शिवलिंग पर अर्पित करते ही आपके तुरंत गुरु स्ट्रोंग होते हैं। और मासिक शिवरात्रि का शुभ दिन और संयोग बन रहा हो तब तो और भी ज़्यादा इफेक्टिव होती है ये चीज़। इसके साथ ही मैं आपको कहूँगी कि गुरु भगवान को और शुक्र देव को दोनों को स्ट्रोंग करने के लिए <clears throat> दही थोड़ा सा, एक चम्मच दही हो, एक चम्मच दही में थोड़ा सा दो बूंद शहद की डाल के एक बूंद, दो बूंद, तीन बूंद डाल के शहद की, और ये भोलेनाथ को ज़रूर अर्पित करना। आप जानते हैं कि शुक्र को स्ट्रॉन्ग करने के लिए दही बहुत लाजवाब है और शहद जो है वो गुरु को स्ट्रॉन्ग करने के लिए है। दोनों को मेल करके और एक चम्मच दही में ज़रूर आप भोलेनाथ को अर्पित करना। ये आपको ज़रूर करना है, चाहे माता पिता कर रहे हों चाहे बच्चे कर रहे हों। बहुत चमत्कारी है और कम से कम मासिक शिवरात्रि के दिन तो अत्यंत चमत्कारी है ये उपाय जो है आपका। आपको ज़्यादा दिनों की ज़रूरत नहीं, एक ही दिन की ज़रूरत पड़ेगी और आपके तुरंत विवाह योग जो हैं वो तुरंत बनना शुरू हो जाएंगे। इसके साथ ही मैं कहूँगी कि आपको क्या करना है, आप जब जाएं वहाँ पर मंदिर में जब पूजा करने जाएं तो उससे पहले कि एक चीज़ मैं बता देती हूँ जो आपको लेके जाना है। एक छोटा सा दीपक लेके जाना जलाने के लिए वहाँ पर, लेकिन उसे खाली लेके जाना है एक बार। मैं आगे बता रही हूँ आपको, उस खाली दीपक का एक बार आपको क्या करना है, रुई की बत्ती और घी आप साथ लेके ही जाएंगे तो वहाँ जाके आप जला सकते हैं, लेकिन एक बार आपको खाली दीपक रख, रखना है। इसके साथ ही आपको लेना है एक पीपल का पत्ता। पीपल का पत्ता आपके पास हो, मंदिर में आप जाते हैं पूजा करने के लिए तो पीपल का पत्ता वहाँ मिल ही जाता है, पीपल लगा हुआ होता है वहाँ पर। अगर आप घर में इस उपाय को कर रहे हो तो फिर शिवलिंग होना बहुत ज़रूरी है, आप मूर्ति के आगे इस उपाय को नहीं कर सकते। और लीजिएगा एक छोटा सा गुड़ का टुकड़ा, यानी कि गुड़ का टुकड़ा इतना भी छोटा ना हो कि जो बिल्कुल ही एकदम छोटा सा खाने लायक जितना गुड़ का टुकड़ा आप लेते हैं ना, खाते हैं कई बार खाना खाने के बाद ऊपर से गुड़ खाते हैं, उतना गुड़ का टुकड़ा होना चाहिए। पीपल के पत्ते के ऊपर गुड़ का टुकड़ा रख के अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए भोलेनाथ के आगे आपको शिवलिंग पर ये अर्पित करना है, अर्पित करना है। अब बताती हूँ आपको कि उस दीपक का आपको क्या करना है। आपको लेना है एक चुटकी काली राई, जो आपके किचन में आमतौर पर होती है छौंक लगाने के लिए। एक चुटकी, दो चुटकी काली राई ले लेना। उसके साथ ही लेना दस काली मिर्च। शायद हो सकता है मैंने पहले सावन में भोलेनाथ की पूजा में ये उपाय आपको बताया हुआ है, अन्यथा आप दोबारा से सुन लें कि एक दो चुटकी काली राई और दस काली मिर्च लेकर और आप उस जो दीपक खाली लेके गए हैं ना, आ, मिट्टी का दीपक ले लीजिएगा, उसमें थोड़ा सा ऊपर से घी डाल के आधा चम्मच या उससे भी थोड़ा डाल के दीपक के अंदर वो दोनों चीज़ें जला लीजिएगा। वहाँ जला लेना उसको, वो राख बन जाएगी। अब आपको ये मासिक शिवरात्रि का अचूक उपाय है, आप इसको करके देखना। <clears throat> काली मिर्च के दस दाने और ये जला के दो चुटकी काली राई जला के और राख जो बन जाए उस राख को पहले भोलेनाथ के शिवलिंग पर अर्पित करना। हाँ, मैं ये कह रही हूँ आपसे कि आप जो पीपल का पत्ता और जो गुड़ है इसको आप इस राख को अर्पित करने से के बाद भी कर सकते हैं और पहले कर लें वो उपाय, यानी कि पीपल का पत्ता और गुड़ रख लें तो फिर उसको एक बार उतार लीजिएगा और फिर ये राख अर्पित करके शिवलिंग पर और ऊपर से जल का अभिषेक करिएगा ज़रूर।
जल से स्नान भोलेनाथ को ज़रूर करवा दीजिएगा इस राख से। आपके राहु, केतु, शनि, सो जो भी हैं आपके, वो सब के सब इसके साथ ही भोलेनाथ के ऊपर से उतरते चले जाएंगे। और फिर उस दीपक जो राख वाला है उसको झाड़ के और उसके अंदर फिर आप अपना दीपक भोलेनाथ के आगे जला दीजिएगा। और एक जो सबसे अचूक उपाय है, सबसे अचूक उपाय, सेंट अगर आपके पास हो, घर में पड़ा हो, और वैसे भी पूजा घर में लगभग लोग रखते हैं आजकल सेंट, और ये शुक्र को जागृत करने का, शुक्र को मजबूत करने का बहुत अचूक उपाय है। आपकी पर्सनैलिटी डेवलप होती है, आपके आप अट्रैक्टिव बनते हैं, आपके तौर तरीके, आपका व्यक्तित्व, सब चीज़ें इतनी आकर्षक हो जाती हैं कि विवाह शादी के रिश्ते तुरंत आपको आना शुरू हो जाते हैं। छोटा सा एक कॉटन का टुकड़ा लेकर और लास्ट में जब आप आएँ तो उससे पहले पहले एक टुकड़ा कॉटन का लेके और सेंट लगा के और भोलेनाथ को, माँ पार्वती को जरूर अर्पित करें। आप देखेंगे कि रिश्ते वाले आप कहते हैं कि आते हैं और जाके रिप्लाई नहीं कोई करते हैं, वो तो भागे आएंगे आपके यहाँ रिश्ता करने के लिए। इतना आकर्षण आप में पैदा हो जाएगा। ये उपाय आप ज़रूर करें। अब गुड़ का टुकड़ा और पीपल का पत्ता जो लाए हैं, गुड़ का टुकड़ा तो उस बच्चे को खिला दें जो बच्चा विवाह से परेशान है, और पीपल का पत्ता पूजा घर में संभाल के रखें। ये उपाय ज़रूर करके आएँ मासिक शिवरात्रि के दिन। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर पहली बार आए हो तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। Thanks for watching.